जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से आपका अपना YouTube channel studywithok में। और आज हम पढ़ने जा रहे हैं आपके Class 12 के sociology और उन सारे MCQ question को करेंगे जो आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि भाई आपके 10 साल के अंदर जितने भी MCQ question पूछा गया था और vvi question था, उसी सारे, उन्हीं सारे MCQ question को इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं। इससे आपको ये पता चल जाएगा कि कितना डीप क्वेश्चन जो है ये हमारे एग्जाम में पूछा जाता है और कितने कौन-कौन सारे क्वेश्चन को पूछा जाता है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए सुपरफास्ट वीडियो को शुरू करते हैं। तो भाई मैं आपको बता दूं कि जो इसका ये Part 1 नहीं है बल्कि Part 2 है, क्योंकि Part 1 हमने दूसरे वीडियो में कवर कर दिया है, इसीलिए आप लोग उसको नहीं देखे हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल के प्ले लिस्ट पे जाइए और वहां से आप देख सकते हैं। चलिए इस वीडियो को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 क्या कह रहा है कि उरांव निवासी हैं राज्य के, मतलब उरांव जो है ये किस निवास, किस राज्य के निवासी है? तो सही आंसर हो जाएगा झारखंड जो है, झारखंड के निवासी उरांव हैं। आगे देखते हैं आगे क्या कह रहा है कि युवा संगठन पाया जाता है, तो युवा संगठन जो है वो जनजातीय समाज में पाया जाता है। क्या हो जाएगा? जनजातीय समाज में पाया जाता है। आगे देखते हैं आगे क्या है कि बाल अधिकार संरक्षण हेतु किन्हें नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? तो कैलाश सत्यार्थी जी को नोबेल पुरस्कार सं-, से सम्मानित किया गया था। क्यों भाई? तो बाल अधिकार संरक्षण के लिए। ठीक है, आगे देखते हैं आगे क्या कह रहा है कि बचपन बचाओ, बचाओ आंदोलन के संस्थापक कौन है? सही आंसर क्या हो जाएगा? तो कैलाश सत्यार्थी जो थे, जिनको हम लोग अभी ऊपर में पढ़े हैं, वही उन्हीं को है, वो उन्हीं जो थे वो बचपन बचाओ आंदोलन के संस्थापक माने जाते हैं। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं आगे क्या कह रहा है कि जनजातीय को पिछड़ने के निम्न में से एक कारण है, तो क्या हो जाएगा? अशिक्षा हो जाएगा, धर्म होगा, जंग-, जंगल हो जाएगा। तो सही आंसर क्या हो जाएगा भाई? अशिक्षा जो है ये पिछड़ने का मुख्य कारण है, क्योंकि जनजाति समूह जो है वो शिक्षित नहीं होते हैं। चलिए आगे देखते हैं आगे क्या है कि मुस्लिम महिलाओं को, मुस्लिम महिलाओं को स-, संपत्ति के आधार के विवाद, विवाद के किसका नाम जुड़ा है भाई? तो चांद बीबी का नाम जुड़ा है। क्यों? मह-, मुस्लिम महिलाओं को संपत्ति के अधिकार से जो विवाद होता था वो चांद बीबी के नाम से जाना जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं आगे क्या कह रहा है हमारा क्वेश्चन नंबर 37 कह रहा है कि भारत सरकार ने सर्वप्रथम अल्पसंख्यक आयोग की स्थापना कब की? अल्पसंख्यक जो आयोग है अर्थात एक से अधिक जो बोलते हैं उसको संस्थापना कब हुआ था भाई? तो 1978 ईस्वी में हुआ था। 1978 ईस्वी सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं आगे क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट क्या कह रहा है भाई कि छुआछूत को संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत प्रतिबंधित किया गया है? तो छुआछूत के जो है वो चौदहवें अनुच्छेद में रखा गया है, ठीक है, अनुच्छेद चौदहवें में हो जाएगा इसका सही आंसर। आगे देखते हैं, आगे क्या कह रहा है कि भारत के किस प्रांत में हिंदू अल्पसंख्यक हैं? हरियाणा, पंजाब, जम्मू कश्मीर, केरल। तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसमें? जम्मू कश्मीर हो जाएगा। जम्मू कश्मीर में जो है वो हिंदू का अल्पसंख्यक जो है आबादी है। आगे देखते हैं, आगे क्या है कि निम्न में से भारत के किस राज्य में ईसाइयों की संख्या सर्वाधिक है? बिहार हो जाएगा, मध्य प्रदेश हो जाएगा, और ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है तमिलनाडु या केरल। तो ये सही आंसर क्या हो जाएगा? केरल। केरल में जो है वो ईसाइयों के सबसे अधिक है सो जनसंख्या है, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे क्या कह रहा है भाई कि पुनर्जन्म की अवधारणा किस धर्म से संबंधित है? पुनर्जन्म की अवधारणा जो है वो हिंदू धर्म में है। क्या हो जाएगा? हिंदू धर्म में है, इसकी अवधारणा संबंधित है, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे क्या कह रहा है कि पिछड़ा वर्ग वित्त व विकास निगम की स्थापना कब की गई? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ बानवे हो जाएगा। क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ बानवे सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या कह रहा है भाई हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है ना, क्या कह रहा है कि राष्ट्रीय स्तर पर भारत में कुल कितने समुदायों को अल्पसंख्यकों के रूप में मान्यता दी गई है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? तो पाँच हो जाएगा। पाँच जनजातियों को जो है उन समुदायों को है वो अल्पसंख्यक माना गया है, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे क्या कह रहा है कि क्षेत्रवाद की समस्या का मूल कारण क्या है? भाई क्षेत्रवाद जो होता है, क्षेत्रीय विवाद होता है, उसका मुख्य कारण क्या है? इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? आर्थिक विभिन्नता, संरक्षण विभिन्नता, जैविकीय विभिन्नता, नैतिक विभिन्नता। तो सही आंसर इसका हो जाएगा आर्थिक विभिन्नता, ठीक है। आर्थिक दृष्टि अर्थात आर्थिक दृष्टि के कारण ही क्षेत्रीय विवाद होते रहता है। आगे देखते हैं, आगे क्या है, भारत में कितने भाषाएं हैं? तो भारत में जो है वो एक सौ नवासी भाषा है। कितना हो जाएगा? एक सौ नवासी भाषा है। आगे देखते हैं, आगे क्या कह रहा है कि भारत में कितने बोलियां हैं? तो भाई बोलियां जो कहा जाए तो दो सौ बोलियां हैं। कितना बोलियां हैं? दो सौ बोलियां हैं। तो अगर ऊपर वाला क्वेश्चन एक बार देख लीजिए, कितना भाषा है, तो भाई एक सौ नवासी भाषा हो जाएगा, बोलियां दो सौ हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या है कि भारत में जनजात राजनीतिक दलों में दलों को कौन समानता देता है? भारत में राजनीतिक दलों को कौन समानता देता है भाई? तो चुनाव आयोग जो है ये राजनीतिक दलों को मान्यता देता है, ठीक है। आगे देखते हैं कि धर्मनिरपेक्षता का अर्थ होता है, धर्मनिरपेक्ष जो है इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है भाई? हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि विभिन्न धर्म का स अस्तित्व, राज्य का अपना कोई धर्म ना होना, अन्य धर्मों के प्रति श्रद्धा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? अन्य धर्मों के प्रति श्रद्धा भी हो जाएगा, राज्य का अपना कोई धर्म ना होना, विभिन्न धर्मों का सह अस्तित्व होना। इसका सही आंसर उपरोक्त सभी हो जाएगा, क्योंकि हमारा जो देश भारत है ये धर्मनिरपेक्षता देश है, इसमें कोई भी हम लोग धर्म को मान सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या है भाई कि भारत की राष्ट्रीय भाषा कौन सी है, अर्थात भारत का राष्ट्रीय भाषा क्या है। तो इसको मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि आप लोग इसको जानते हैं, ठीक है। कमेंट सेक्शन में बता दीजिए अगर जान रहे हैं तो कि भारत का राष्ट्रीय भाषा क्या है। आगे देखते हैं, आगे क्या कह रहा है कि आर्य समाज के संस्थापक कौन है। तो आर्य समाज का संस्थापक किन्हें कहा गया है? तो दयानंद सरस्वती को आर्य समाज का संस्थापक कहा गया है। आगे देखते हैं, आगे क्या कह रहा है कि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की। तो ब्रह्म समाज की जो स्थापना जो है वो किसने किए थे? तो दया रा, राजा राम मोहन राय ने किए थे। क्या हो जाएगा? राजा राम मोहन राय ने किए थे। आर्य समाज की संस्थापना किसने किए थे? तो दयाराम सरस्वती ने किए थे, दयानंद सरस्वती। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या कह रहा है हमारा क्वेश्चन नंबर 52, ब्राह्म समाज की स्थापना कब की गई थी? तो ब्रह्म समाज की स्थापना जो किया गया था वो कब किया गया था भाई? तो 1928 ईस्वी में किया गया था। कब किया गया था? अरे 1828 ईस्वी में किया गया था। 1828 इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या है हमारा क्वेश्चन कि मूल, मूल जो है शंकर किसके बचपन का नाम था? मूल शंकर किसका बचपन का नाम था? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? दयानंद, स्वामी दयानंद का। स्वामी दयानंद का जो है वो मूल नाम था, ठीक है, मूल शंकर। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या कह रहा है हमारा क्वेश्चन कि ब्रह्म समाज के संस्थापक का ए, क्या उद्देश्य था? ब्रह्म समाज का उद्देश्य क्या था भाई? द हिंदू धर्म का समापन, पश्चिम सभ्यता का लागू करना, हिंदू धर्म की पुनः व्याख्या करना, इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, हिंदू धर्म की पुनः व्याख्या करना। चलिए आगे देखते हैं, आगे क्या है। आगे हमारे यहाँ क्वेश्चन कह रहा है कि आधुनिकीकरण जो है, आधुनिकीकरण जो है इसकी अवधारणा किसने दी? आधुनिकीकरण का अवधारणा जो दिया था वो डेनियल लर्नर ने दिया था। क्या हो जाएगा? डेनियल लर्नर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, आगे हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई। तो हमारा क्वेश्चन यहीं पे था और इस वीडियो को जो है आप लोग ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आ गया होगा भाई कि कितना डीप क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए फिर हम लोग मिलेंगे अगले वीडियो में और आपके जितना भी एमसीक्यू क्वेश्चन है उन सारे एमसीक्यू क्वेश्चन को करा दिया जाएगा। इसमें 25 टोटल क्वेश्चन किया गया था और पार्ट 1 में 30 क्वेश्चन को किया गया था। फिर हम लोग लाएंगे वीडियो में उन सारे एमसीक्यू क्वेश्चन को जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद इस बार फिर से, और अगले वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा अगर पहली बार आए हैं तो, क्योंकि भाई जो हमारा यूट्यूब चैनल में आपके एग्जाम के बहुत बेहतरीन तरीके से तैयारी चल रही है, इसलिए वीडियो को जरूर देखिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। चलिए फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।